गुद मॉर्णिंग माइडियर स्टुडेंच आज फेरी देरे देन बाद मां तिमेरको यूनिट टेस्ट सकेरा वाइडो क्लास आज आमी गर्णे चों ब्याक्रन बाटक क्रिया तिमेरको किताब को पेज नंबर 43 अथावा 43 क्रिया अथावा भर्व और क्रिया बन्नाले कुने काम भायको वा गरिये को भुजाने सब्दालाई क्रिया भानिंच यूति मेर लाई साने क्लासमा बिदीते भायको कुरा हो रो क्रिया, जस्ते है अब खानू, बस्नू, हिन्नू, लेखनू, पडनू, इत्यादी, जाती पनी अब आमी काम गर्चों, ती जग मैं क्रिया ન, अरा, जस्त ness दिनेस हासदाइच यह ता, क्रिया वयो, अरको जस्ता अभ त्यसले पाठ पडियो और यह क्रिया वयो, यह शरी कुणई कांभ़ैको, अतवा, कुणई कांगरियेको भुजाउने सब्द लाई, के भनिंच, क्रिया भनिंच, रो क्रिया को भेद और को आयो, अथवा क्रिया को प्रकार, कैन्सब्भप, रो क्रिया लाई कर्म का आधार मा क्रिया ला दुव भाग मा बाढ़ियेको छा, दुव किसिमले क्रिया ला बिवाजन गर्येको छा. पहिलो छा कर्मको आधार्मा क्रिया को भेद रा कर्मको आधार्मा क्रिया दुई प्रकार काचन ती हुन सकर्मक्रिया रा अकर्मक्रिया रा सकर्मक क्रिया लाई ट्रांजिटिव भर बनींचा बने देखी अकर्मक क्रिया लाई बनींचा इन्ट्रांजिटिव भर बनींचा रा अब सकर्मक क्रिया के उँ बन्दा खेरे चाई जुन क्रिया को कर्म उन्चा त्यसलाई सकर्मक क्रिया बनींचा जस्तई राधा बाद खांचे अनी हरी ले कापी मां लेख्यो अब राधा ले बाद खांचे राधा ले के गर्चे वनेरा प्रस्म गरदा खेरी बाद खांचे अरी लेक्य मां लेक्यों बंदा खेरी कापी मां कापी वने को खाता रहा यस अरी कुनैपनी वाक्य मां मलक्रिया को कुनैपनी वाक्य मां के प्रस्ण गर्दा त्यसको सही उत्तर पाईयो बने देखी त्यों हो ट्रांजिटिब भर अतवा सकर्मक्रिया तेस्ते प्रकार ले डाकनू, छुनू, कुटनू, जाचनू, राखनू, सोधनू इत्यादी अब ती जम्माई ट्रांजेटिव भर्प अथावा सक्कर्मा क्रिया फेरी बनी ती मेरलाई मा रिपीट गरदे बताऊंचु जुन क्रिया को कर्मा उंच, तेसलाई सक्कर्मा क्रिया बनी च, अथावा सजिरो रूपले आमिले बुजनू को लागी च, प्रस्णा कर्दा, के प्रस्णा कर्दा खरी जवा आमिले तेसको सही उत्तर पाउंच, रा त्यो सही उत्तर पाउंदा खरी च, तेसलाई सक्कर्मा क तर्मक्रिया अथाओ relaxing word बणींग्च not a रा जस्तरी ब्हाई रोयो भाई कि रोयो अब त्योसियाओई आपछी रोयो अब त्योस mend 152 पाईब्सक्रिवाओना सकेनों के प्रस्णा करदा जब तेसको साई उत्तर पाइन दायना तेसलाई इन्ट्रांजिटिव भर अथवा अकर्मक्रिया बनींचा जस्ते रूनों के रूयों आई तेस उत्तर पाउने सवालां दायना आसनो के हासनो त्यस्वापनि अब आमिले उत्तर पहुदैनों यह जुन क्रिया को कर्मा हुदैना यसलाई इन्ट्रांजिटिव भर अतवा अकर्म क्रिया बनींच रख अब अर्था का आधार मा क्रिया का भेद दुई प्रकार का चन अर्था को आधार मा क्रिया लाई दुई भाग मा बाड़िये कोच यह उटाचा समापिका क्रिया और कोच असमापिका क्रिया रहा समापिका क्रिया बनाले जुन क्रिया बाटा बाहो को पुर्णता प्रकट हुँचा जुन क्रिया बाटा बाहो को पुर्णता प्रकट हुँचा तेसला समापिका क्रिया बनिंचा यो समापिका क्रिया माँ चाई चाई सकर्मक क्रियाओस चाई अकर्मक क्रियाओस दोई टै समापिका क्रिया हुना सक्चा अकर्मक क्रिया पनी समापिका क्रिया हुना सक्चा और अकर्मक क्रिया पनी समापिका क्रिया हुना सक्चा यसमा अब जस्ते सरीता चीठी लेक्षी अथवा केटो रोयो इत्याधी अब इन्यरूची कियोंच वन्देखी यसले पूर पुर्णा रूपले अब भाव प्रकट गरेक हुनाले यसले समापिका क्रिया बनिंच और को आयो ओ समापिका क्रिया ऐग्य अब त्योब पुर्णा था प्रकट हुन्दाइना त्यसले की बनिंच असमापिका क्रिया बनिंच उजस्ते मादोगए पछी अब त्योँ पूरा वाक्य बायना अथवाव आमिले सरल रूप्मा जाननू हो बने लेखी समापिका क्रिया चेंगी हुन्च बन्देगी जशले पूरा अर्थह भुजाओं छे उसलाई समापिका क्रिया और ये सरी क्रिया लाइ। दुई किसिमले भाग गरियेक छे युटा कर्मा को आधारमा, सकर्म क्रिया र अकर्म क्रिया और्दव को आधार मा क्रिया लाइ पने दुइवाग मा बाणिये कुछ समापिका क्रिया रा असमापिका क्रिया रा यो भयो क्रिया आजा ये तीनश गरो इस बटह अब टिमेरको दिन दिन में एनुल एक्जाम्प नजिक नजिक आ安दै है, ठिमेरको दिवाली पिछाडी को हप्ता दिन बाद वेत्रा मा ठिमेरको एनौल अचीनल अथाव फाइनल इक्जाम्प हुने चा योपनी तिमेरके प्रिपेरगाने ज़से क्रियालाय क्रियाकेलाय बनिंच? कर्मा का धार्मा क्रिया02 कि इस्पर्ण कि इस्पर्णा कﷺ क्रिया और ज्या प्रस्णाल मोंखोन Alors नाम ग्रमा क शाए hmए hm प्रष्णी तो ऊंत रहले ऊंत तो स्थम्न प्रस्णालायक को कर ल होत तो सस्क्डियाले